Hello dear students, S B I P O prelims के एग्ज़ाम के बाद कट ऑफ के बारे में आज की वीडियो है। शुरू करते हैं हम वीडियो को। आप में से जो बच्चे दो या तीन महीने से जुड़े हुए हैं वो जानते होंगे कि आई बी पी एस के R R B P O clerk और आई बी पी एस का पी ओ क्लर्क, इनके एग्ज़ाम्स के बाद इनकी कट ऑफ मैंने बताई थी। वो वीडियो आपको मिल जाएंगी, चैनल पे जाके आप देखेंगे, एक भी वीडियो डिलीट नहीं की गई है। जो कट ऑफ बताई गई थी वही कट ऑफ रही है। इतने दिन बाद वीडियो बनाई जा रही है कट ऑफ को लेकर, तो ऐसे ही नहीं है, काफ़ी एनालिसिस के बाद बनाई जाती है। तो जिन बच्चों को ट्रस्ट है उनको thanks. बाकी आप वीडियो देखें, उसके बाद जब रिजल्ट आएगा तब आगे ट्रस्ट हो जाएगा जिनको ट्रस्ट नहीं है। हम शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए बात क्या आती है, सबसे पहले एक लॉजिक समझिए। मान लीजिए आठ लाख बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, तो आठ लाख में से अगर दस हज़ार बच्चों ने भी तुक्का लगा दिया कुछ क्वेश्चंस में, जैसे मान लीजिए उनके पैंतालीस तो हो ही रहे थे, बाकी क्वेश्चंस में तुक्का लगा दिया और उन्होंने अपना ये आंकड़ा पचासी के आसपास पहुंचा दिया क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का। तो ये चालीस क्वेश्चन जो एक्स्ट्रा किए हैं इनमें भी उनके अगर बीस क्वेश्चन भी सही हो गए हैं तो वो साठ प्लस पहुंच जाएंगे। ये चीज़ें हैं, आपको समझनी पड़ेंगी। कट ऑफ हाई ऐसे ही नहीं जाता है। तो बहुत सारे बच्चों से बात करने के बाद, काफ़ी कुछ एनालिसिस करने के बाद कुछ निष्कर्ष ये निकला है कि जो जनरल कैटेगरी की एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगी वो कुछ इस तरीके से रहेगी कि लो और हाई, इसका मतलब है जो लोएस्ट रहेगी, कम से कम रहेगी, उससे कम नहीं हो सकती है, वो रहेगा अट्ठावन। हाईएस्ट की बात करते हैं वो रहेगा बासठ। इस रेंज के बीच में आपकी कट ऑफ वेरी करेगी, यानी कि अट्ठावन से बासठ के बीच में। बहुत से बच्चों को ये गलत भी लगेगा, लेकिन उसके लिए कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप अपनी राय रख सकते हैं। पिछले दो साल में कभी तो कट ऑफ गलत हुआ नहीं है, देखते हैं इस बार क्या होता है। मैं खुद चाहता हूँ भाई कम से कम जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चा मेंस देने जाए, मैं तो यही चाहूँगा, लेकिन फिर भी अब जैसा रहा है सिनेरियो उस हिसाब से बताया गया है। बाकी आर बी आई असिस्टेंट वाले बच्चे भी प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लें, आपको वीडियोज़ मिल जाएंगी मैथ्स की। S B I P O prelims result को लेकर भी वीडियो आने वाली है, आप टच में बने रहें चैनल के। ध्यान रखें अपना, बाय।